भारत के लोगों के बनाए हुए कानून से आप सबको न्याय मिलने वाला है इसमें दंड की कोई जगे नहीं है न्याय मिलना है इससे किसी भी F.I.R. को मैं आपको विश्वास के साथ कहता हूँ तीन साल में एक पूरे देश भरके हर युनिट में इसका इंप्लिमेंटेंशन हो जाएगा अब चंदीगड में हो चुका है आप कोई भी F.I.R. रेजिस्टर कराईए तीन साल के अंदर आपको न्याय मिलेगा तारीक पे तारीक से आप मुक्ति पा जाएंगे और आजादी के 77 साल के बाद मोदी जी ने ये अधिकार नागरिकों को दिया है ये कानून नागरिक, नागरिक की संपती, नागरिकों का सन्मान और उसके समविदान दत अधिकारों का रक्षन करने का काम करेगा और इस कानून की सबसे बड़ी विशेशता है, इसकी आत्मा भारती है और उद्देश भारत के नागरिकों को न्याय दिलाना है और एक सो साथ साल के बाद हम हमारे देश के नागरिकों द्वारा बनाये हुए कानूनों से आगे बढ़े हैं मित्रो ये कानून वैसे तो एक साथ से पूरे देश भर में लागू हो गए हैं हर राज्य में अलग-अलग चरण पर इसकी इंप्लिमेंटेंशन की व्यवस्ता हो रही है परंतु चंदिगड आज पूर्ण तया इंप्लिमेंट कर पाया है और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि तीन साल में इसका पूर्ण इंप्लिमेंटेंशन के बाद हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम दुनिया की सबसे आधूनिक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम होगी यह मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूं इसके अंदर अभी की तो सभी टेक्निक्स का टेक्नोलोजी का समावेश किया गया है प्रन्तू टेक्नोलोजी की व्याख्या इस तरह से की गई है कि कितने भी अनुसंदान होंगे व्याख्या को बदलने की जरूरत नहीं पड़ेगी और यह बडलाव जो 140 करोड की आबादी के सुखाकारी के लिए हो रहा है मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ हमारे 140 करोड की आबादी वाले देश का इबडलाव दुनिया का सबसे बड़ा रिफॉम बनेगा इसमें किसी को संकार रखने की जरूरत नहीं है ये कानूनों को बनाने के लिए अगस्त 19 से मोदी जी के मागदसन में सातत्य पूर्ण तरीके से गुरू विभाग ने बैठके की 160 से अधिक बैठके की इसमें राज्यपालो मुख्य मंत्रियों उप राज्यपालो प्रसासको मुख्य नायदिस भारत की सुप्रीम कोड के हाई कोड के मुख्य नायदिस बार काउंसिल बार एसोशेशन हमने चर्चा करकर इनके सुझाव लेकर उसको संपूर करने का प्रयास किया गया है और ये चार साल जो लगे ये चार साल में अनेक स्तरपड दुनिया भर की आधूनिक तक्निक का और आधूनिक प्रावधानों का भी स्टडी किया गया है लगबग 43 देशों के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम की हमने अभ्यास करकर अपने कानून को बनाने का काम किया